तो जो साफ है वो जाले में फसा हुआ है तो देखते कि कौन प्रजाती का साफ है तो ये धामन प्रजाती का बिन जहरिला साफ है इसको रैट स्नेक कहा जाता है तो ये बुरी तरीक से जाले में फस चुका है तो इसे निकलने की कोशिश तो हम कर रहे है तो जाली से इसाफ हट ही नहीं रहा था उसका जो हेड का जो भाग है वो तो हमें दिखाई भी नहीं दे रहा था जो मेरे हाथ में लगा वो टेल का भाग था तो इसलिए जाली में से साप निकलना बहुत ही मुश्किल हो रहा था तो मेरे साथ साथ देने के लिए थे सर्पमित्र सुमित परदेशी और सर्पमित्र रोईच उगुले तो हमने जाली को पूरी तरह कट करके तो उसको जाली से हटाने की कोशिश तो कर ली तो जाली वगेरा कट कर लिया वहाँ पर जो कबड़ विवार गिरा तो उसको हटा के अच्छी तरह से रेस्क्यू करके उसको डैमेज वगेरा हुआ है के चेक करके रेस्क्यू कर लिया आसपास में जो जो गंदगिया हम कर लेते हैं उसके जिसे चुवे मेंड़क आते हैं चुवे मेंड़क के पीछे-पीछे साप आ जाते हैं तो तो इसलिए घरों के आपे आसपास की जगा सब सपाई सुत्रिदार रखें तो हमने इसको रेस्क्यू करके इसको जंगल में बुलिए